दून मेडिकल कॉलेज अस्पिताल प्रिशासन अस्पिताल की बहतर व्यवस्थाओं का दावा करता है लेकिन अल्टरसाउंड करवाने वाले मरीजों की परिशानी प्रिशासन दूर नहीं कर पाता दून अस्पताल में इलाज करवाने वाले मरीजों को अल्टरसाउंड अगर कोई डॉक्टर लिग भी देता है तो कई दिनों में अल्टरसाउंड का नंबर लग पाता है और इसके लिए सुबह 3-4 बजे तक अस्पताल में मरीजों को पहुँचना पड़ता है अगर गलती से आप सुबह के 5-6 बजे तक पहुँचे तो आपको बिना अल्टरसाउंड के ही वापस लोटना पड़ेगा क्योंकि आपको नंबर नहीं मिल पाएगा हैरान करने वाली बात ये है कि जिस अस्पताल में मैदान से लेकर पहाड तक दूर दूर से लोग इलाज करवाने के लिए पहुचते हैं जिस अस्पताल की ओपिडी में डेड़ से 2000 मरीज रोजाना देखे जाते हैं वहां रोजाना सिर्फ 35 मरीजों का ही अल्टरसाउंड हो पाता है जिसे बाकी मरीजों को खाली हाथ वापस लॉड़ना पड़ता है कि खाली जाना पड़ेगा ऐसा है पांस दिन होगी देख लोग जाला कि पच्छा पांस दिन संबार को बना ही लंबर बलपूर होगे और चले जाए पहुंच कि तिजिए हम पांच वाज़ेगे आमें निकले एक कल याई रूपे रापड़ रिस्तार के घर में पांस वाज थो दो दिन लग जाने में आज भीकास नगर जाना पड़ेगा तो आगर हो जाएगा तो ठीक तो ना होगा तो फिस तो फेस्टार में चोटे-चोटे-ँपी सब कुस्देखना स्कूल भी भेजना करता है तब अब जल्दी जल्दी अपने घर से निकल के आए आप फिर वापस जाओ सो दो सो रुपे किराए के फुके कल के लिए इससे अच्छा तो हम प्राइबेट में करा लेंगे दून मेडिकल कॉलेज अस्पताल के परचार यह डॉक्टर आशूतो सयाना ने जानकारी देते हुए क रहा है कि अस्पताल में वर्तमान रेडियो लॉजिस्ट डॉक्टर एस्पी कुडियाल अल्टरसाउंड कर रहे हैं जबकि डॉक्टर अवंतिका रमोला मेटेनिटी लीप पर चली गई है अस्पताल में सिर्फ एक रेडियो लॉजिस्ट के होने के चलते मरीजों को परिश पहले से ही काफी ज़ादा परिशानिया मरीजों को जेलनी पड़ रही थी रेडियो लॉजिस्ट की कमी के चलते हैं यहां पर जो है धहरदून ही नहीं बलकि पहाड से जो मरीज आते हैं इलाज करवाने के लिए उनको काफी ज़ादा परिशानी होती है अब जैसे कि हमने देखा के लोग जो हैं सुबह तीन बज़े से यहां पर पहुंच रहे हैं सुबह तीन चार बज़े पहुंच रहे हैं उनका नंबर लग पा रहा है और जो लोग पांच बज़े पहुंच रहे हैं उनका नंबर नहीं लग पा रहा है यानि कि अगर कोई पहाड से आता है को सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल बनाने की इसे बात की जा रही है तो वहीं जो है लगातार अल्टरसाउंड की जो दिक्कत है बिना अल्टरसाउंड के ही मरीजों को वापस लोटना पड़ता है अब देखना यह होगा कि जो अस्पताल प्रशासन है और सरकार है इस पर किस तरह से जो है कदम उठाती है जिससे जो मरीज है वो परिशान जो है ना हो तरह दुन समय नाजमी लोकल एटीम के लिए